वेल्कम बैक फ्रेंड्स डिस्कावड रांच मैं आपका स्वागत है मैं विनोज आज स्टार्ट कर रहा हूं नेक्स सेशन जहां पर मैं आपको बता हूंगा जो प्योर टेबल है उसमें अपन फॉर्मुला कैसे आड़ करें राइट सु विदाउट वेस्टिंग मच टाइम अलंकि स्टार्टेड यह मेरा डितर है ठीके लिजग तेबल में क्लिक करूंगा यहां पर गोके पह क्लिक ही फिल्ड एड aumento ओर है ठीक है यहां पर दो नेम्स आड़ मोटो की मैं सब्जेक्ट वैल्यूहbs इलो Catalregs में ठीक है गाइस अभी तक अपने अगर मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल अभी मुझे एड करना है फॉर्मुला इन दोनों का टोटल निकालना है या फिर अगर आपको चाहिए किसी चीज का एवरेज निकालना है सम्टाइम्स अगर आप वरकिंग प्रफेशनल हो वहां पर अप्सेंटिजम ट्रैकर में प्ल प्लांड ली उप्ल मंत्वज आपको डिटर देना होता है तो वह टाइम पर यूज कर सकते हो इस फर्मुला को वेरी इजी स्टेप गाइस जूम करता हूं जूम इन करता हूं ताकि आप देख सको और अपनी प्रोजेट में इंप्लिमेंट कर सको करेक्ट तो इस इस डेटा इन शोविंग यो मैंने क्या किया यह मेरा नॉर्मल डेटा था ठीक है मैंने इसको पी आट मारा और सेम टेब की आनलाझ़ पर क्लिक करो और रहा हा नलस करने के बाध यहां पे फिल्ल में में जाओ ठीक है यहां पर calculate field click here अब आपको क्या निकालना है इसका average निकालना है total निकालना है total depends upon you आप कैसा select करते हो मैं आपे नाम दे रहा हूँ मुझे तोटल ठीक है total दिया मैंने I understand अभी मुझे कोई सवाल बे आएंगे निचे comments में कि comment अगर हम जो total निकालनी है तो मैं पहले data में क्यों ना डालू अगर by chance आपका data बड़ा हो और आपको आप भूल गए data total निकालना ठीक है आप यहाँ पर प्योट में भी कर सकते हो that's what I am just tell you ठीक है तो यह name total में डाल दिया मैंने यह formula यहाँ पर डालूँगा मैं is equal to ठीक है कुणसी field है मेरी यहाँ पर click किया मैंने subject 1 पर insert field ओके मैं plus पर click कर रहा हूँ क्योंकि ताकि मैं total निकाल सकूँ correct यहाँ पर subject to select कर रहा हूँ अपस और insert field ठीक है यहाँ पर ऐसा कोई यह नहीं है restriction नहीं है कि आपको खरी total निकालना है अगर आपको चीए तो average निकालना है subtraction करना है multiplication करना है you can do it guys ठीक है okay पर click कर रहा हूँ ठीक है load हो रहा है this is the total ठीक है same total आ गई यहाँ पर ठीक है अब मैं वही चीज अगर directly manually कर पाता है यहाँ पर है ठीक है तो मुझे यह अलाव नहीं करेगा correct it will fetch you an error we can't change this part as it's in a pure table right so इसलिए मैंने यह बताया guys ठीक है अभी यह जिसे total किया है मैं multiplication भी कर सकता हूँ ठीक है again going on to the same tab कहां पर गहता है मैं analyze fields में यहाँ पर calculate field correct यहाँ पर लिखता हूँ मैं multiplication multiplication multi कीक है यहाँ पर मैं डाल रहा हूँ subject 1 that is inserted यहाँ पर मैं करता हूँ asterisk sign दे रहा हूँ या फिर विची यह division right तो मैं division add कर दूँ कीक है अभी second sign यहाँ पर और यहाँ पर क्लिक करूँगा मैं insert पर again add पर क्लिक then ok so यह load हो रहा है this is the so यह मैंने multi you know mistaken laid हुआ थो तो मैं यहाँ पर जाती change कर सकता हूँ title तो आप change कर सकता हूँ so this is all I had friends hope you like this video ऐसे videos मैं हमेशा बना दे रहता हूँ अगर कुछ अपको interesting लेगा इसमें से थोड़ा सा भी पार्ट so please please like this video and subscribe my channel कर देंगा